फ्रेंड्स, मैं मोनिका, आपकी गार्डनर दोस्त। आज आपको लेके आई हूँ एक नया, नई जगह घूमने के लिए जयपुर की। तो चलिए देखते हैं वो क्या जगह है। सरप्राइज़ है आप लोगों के लिए।
ये देखिए आप, ये शाम के टाइम यहाँ की खूबसूरती अलग ही होती है। ये है जयपुर चौपाटी। ऐसी जयपुर में तीन जगह बनाई हुई है इन्होंने, एक मसाला चौक है और दो चौपाटी बनाई है। ये चौपाटी जो सबसे पुराना वाला मसाला चौक है ना, ये देखिए कितने खूबसूरत है। ये हमारे प्रताप नगर में है। और जो सबसे पुराना वाला है उसमें जयपुर की क्या है, जितनी भी पुरानी पुरानी जगहें हैं ना, कितना खूबसूरत बना हुआ है। देखिए ये जितनी पुरानी पुरानी खाने की मशहूर चीज़ें हैं, जैसे महावीर रबड़ी भंडार है, Gulab Ji की चाय है, और भी पुरानी पुरानी जो भी हैं वो सारी शॉप्स, उनके आउटलेट्स, छोटे छोटे शॉप्स वो मसाला चौक में खुले हुए हैं। सबसे पहले मसाला चौक बना था और उसके बाद फिर ये दो चौपाटी बनी है, एक हमारे यहाँ मानसरोवर जगह है, वहाँ एक प्रताप नगर में। ये जो चौपाटी हैं इनमें कुछ दुकानें तो बहुत पुरानी है जैसी मसाला चौक में है, और कुछ उससे कम पुरानी है। ऐसे दुकानें हैं खाने की, तो जो फेमस ईटरीज़ हैं जयपुर की उनके हैं ये आउटलेट्स यहाँ पे। एक कलकत्ता चाट भंडार है और बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं, मेरे को नाम भी याद नहीं है, वो सारे अभी मैं आपको दिखाऊंगी। ब्रिजवासी समूह वो है, फलूदा है, Samrat समोसा है, और बहुत सी शॉप्स हैं, मतलब जो ज़्यादा पुरानी से लेकर मीडियम पुरानी तक हैं। और इनमें बैठने की जगह है, म्यूज़िक बजता है, सब बहुत खूबसूरत है। दिखाती हूँ अभी मैं आपको। यहाँ पे लिखा हुआ है जयपुर चौपाटी। कितना खूबसूरत से झरोखे, जो जयपुर की फेमस चीज़ें हैं ना, मतलब जो स्पेशलिटी है झरोखे वगैरह वो हैं। देखिए अब यहाँ से हम एंटर कर रहे हैं, कितने सुंदर बना हुआ है ये आपको दिखाने के लिए मैंने कहा आज जयपुर घूमने आए तो आप लोगों को भी ये देखना चाहिए। ये देखिए कितने अच्छे ये कलश में से पानी गिर रहा है और इस प्लांट की खूबसूरती देखिए, कितने साल पुराना होगा, कितना खूबसूरती से बना हुआ है। इन्होंने तो अभी, ये तो अभी बनी है चौपाटी कोरोना टाइम में, तो ये तो पुराने प्लांट्स लाके इन्होंने लगाए हैं, लेकिन खूबसूरती बढ़ा रहे हैं। देखिए कैसे कलश में से पानी निकल रहा है। यहाँ पे ना म्यूज़िक का प्रोग्राम भी होता है शाम के टाइम। ये देखिए कितने खूब, यहाँ पे म्यूज़िक का भी प्रोग्राम होता है, लाइव प्रोग्राम शाम के टाइम। और ये देखिए एक इधर ये प्लांट लगाओ, कितना खूबसूरत है ये, कैसे बनाया होगा ना इसको, और कितना पुराना होगा बनाया तो चलो कितना पुराना होगा। अब देखिए ये इस तरह से यहाँ पे बैठने की है, सामने स्क्रीन है, उस पर मैच वगैरह टीवी का जो भी आता है वो चलता रहता है। और देखिए स्काई में कितने क्लाउड्स हैं और ऐसे ही बैठने की जगह बनी हुई है खूबसूरत सी। और इतना अच्छा मौसम है, बारिश का मौसम है, क्लाउडी है, थोड़ी थोड़ी हवा भी बह रही है, बहुत अच्छा लग रहा है। इन्होंने कूलर भी लगाए हुए हैं चारों कॉर्नर्स के, इन पे चार बड़े बड़े कूलर भी लगे हुए हैं। वैसे यहाँ वैसे ही बड़ी इतनी ग्रीनरी है, इतने प्लांट्स इन्होंने लगाए हुए हैं और क्लीनलीनेस भी बहुत है यहाँ पे। ये देखिए ऐसी स्क्रीन्स पे जो जो चीज़ें मिलती हैं वो लगाई हुई हैं, डिस्प्ले है। और यहाँ से हम शुरुआत करते हैं। देखिए रेड पेपर, इनके पंजाबी कुलचे वगैरह, ये इन लोगों ने ऐसे डिस्प्ले लगाया हुआ है कि इनके यहाँ क्या क्या चीज़ें प्लेट मिलती हैं। ये चाप है, मसाला चाप, दिया को मसाला चाप बहुत पसंद है। भटूरे हैं, अमृतसरी कुलचे हैं। देखिए ये तरह तरह की पराठा शॉप है इनके, और भी बहुत कुछ है पराठा के अलावा भी इनके यहाँ बहुत कुछ है कि कोई चाइनीज़ हैं, सब अलग अलग तरह की खुली हुई हैं। ये तीखा वाला इनके रोल्स वगैरह बहुत हैं इनके। कुछ दुकानें बंद हैं, पता नहीं एक दो बंद भी थी। ये बैम्बू लगे हुए हैं देखिए कितना, और म्यूज़िक चलता रहता है और इतना प्लेजेंट रखता है ना म्यूज़िक में आपको दिखा सुना नहीं सकती थी कि कॉपीराइट वगैरह कुछ आ जाए। तो टेम्पटेशन और मतलब आपको हर वैरायटी मिलेगी जयपुर की फेमस फेमस जो शॉप्स हैं। कुछ हमें पता है, कुछ हमें पता भी नहीं है, इतनी फेमस हैं, उनके आउटलेट्स हैं सारे। ये ये स्टैचू सर्कल कॉफ़ी हमारे यहाँ स्टैचू सर्कल है, वहाँ पे एक कॉफ़ी की छोटी सी कियोस्क है, वो बहुत साल पुराना है, बहुत साल, तो उसकी कॉफ़ी बड़ी फेमस है, वो उनकी उनका है ये आनंद, पता नहीं इन लोगों, ये मैं जानती नहीं हूँ दुकान। ये सब आपको, ये साउथ इंडियन है, दिखाते जाती हूँ मैं आपको। पिज़्ज़ा पास्ता <laughs> और ये चाट की है यहाँ पे। राज कचौरी मुझे लगता है जयपुर में बहुत लोग खाते हैं राज कचौरी, और सब जगह दिल्ली वगैरह में भी फेमस होगी बहुत। इधर वॉशरूम्स हैं, हैंड वॉश है, ड्रिंकिंग वाटर है। ये और चाट की दुकान है। यहाँ मिर्ची बड़े, राजस्थान के मिर्ची बड़े बड़े फेमस होते हैं। हमारे यहाँ जो भी गेस्ट आते हैं ना, उनको ब्रेकफास्ट में हम लोग मिर्ची बड़े वगैरह ला के देते हैं तो बड़े खुश होते हैं वो लोग कि हमें मिर्ची के ऐसे पकौड़े ला के खिलाए। <laughs> बहुत अच्छे लगते हैं लोगों को, डिफरेंट चीज़ लगती है राजस्थान में। और जगह तो मेरे को नहीं लगता राजस्थान के अलावा मिर्ची बड़ा मिलता हो।
वैसे ना पाव भाजी की ये शॉप है। वैसे ये जो कचौरी है ना, कचौरी की शुरुआत भी राजस्थान में ही हुई है, राजस्थान से ही इसकी शुरुआत हुई है। यहाँ बहुत खाई जाती है राजस्थान में कचौरी। अब तो सारे इंडिया में मिलती है बहुत, लेकिन इसकी इनिशियली शुरुआत जो है ना कचौरी की, वो राजस्थान से हुई है। यहाँ प्याज की कचौरी बहुत खाई जाती है, जिसमें फिलिंग प्याज की होती है। कई बार ना आलू प्याज की फिलिंग भी होती है, लेकिन मेनली जो इनिशियली प्याज की कचौरी यहाँ मिलती है जयपुर में एक जो जगह, उनमें सिर्फ प्याज होता है, लेकिन वो दुकानें अभी सब लोगों को पता नहीं है, कुछ लिमिटेड है। ज़्यादातर दुकानों पे अब प्याज की कचौरी की जगह आलू प्याज की कचौरी मिलने लग गई है हमारे यहाँ, बड़ी साइज़ की होती है वो, और दाल की कचौरी तो होती ही है। और ये कचौरी ना राजस्थान में, या फिर मैं कहती हूँ जयपुर में, राजस्थान में जयपुर, जोधपुर वगैरह में ये कढ़ी के साथ बहुत मिलती है। कढ़ी के साथ कचौड़ी, कढ़ी के साथ मिर्ची बड़ा, इतना ज़्यादा स्वाद लगता है ना कि मैं बोलते बोलते भी मेरे मुंह में पानी आ रहा है। गरम गरम कढ़ी और उसके साथ ये कैंची से काट के ना कचौड़ी को या उसको उसमें फिल कर देते हैं, बहुत अच्छा लगता है। दाल पकवान भी है यहाँ पे, और छोले भटूरे की एक शॉप है, उसमें छोले भटूरे ही हैं खाली। और सैम्स किचन, इनके इनके देखिए ये इन्होंने डिस्प्ले लगा रखा है, ये सारी चीज़ें इनके यहाँ मिलती हैं। और इसके अलावा भी ये इतना बड़ा इनका मेन्यू कार्ड है, ये सब चीज़ें खूब मिलती हैं। मतलब यहाँ जो लोग आते हैं ना, वो एटमॉस्फेयर, सराउंडिंग्स, म्यूज़िक, बैठने की जगह, क्लीनलीनेस भी बहुत अच्छी है, ग्रीनरी वो तो एंजॉय करते ही हैं। और हर बंदे के टेस्ट का, हर बंदे के टेस्ट का यहाँ पे आपको खाना मिल जाएगा। अच्छा, नॉन वेज वालों की भी लास्ट में अब दो शॉप्स हैं, एक जो नॉन वेज कबाब्स वगैरह खा रहे होंगे, एक कोई एग एग शॉप है, उसमें एग की प्रिपरेशंस मिलती होंगी। अब यहाँ तक आने के बाद बाकी जो दो दो शॉप्स हैं ये नॉन वेज की हैं। ये कैपिटल ग्रिल ये नॉन वेज है, और ये एग वाली जो है ये नॉन वेज है। यहाँ पे दो शॉप्स, तो यहाँ पे ये इतनी आ गई हैं, ये हो गई हैं पूरी। और ये फिर डिस्प्ले है स्क्रीन्स पे। और यहाँ देखते हैं, अब हम लोग भी सोचते हैं कुछ खा लें। मुझे लगता है मैं सांभर, इडली सांभर खा लेती हूँ। और दिया को काठी रोल बहुत पसंद, वो सोया चाप बहुत पसंद है, पता नहीं इसको बहुत ज़्यादा पसंद है। सोया चाप दिख जाए ना दिया को तो वो बस तंदूरी सोया चाप ही, मसाला चाप ही खाती है, इसको और कुछ पसंद नहीं है। और इसको मसाला चाप दिख गए हैं तो अब हम फिर आप लोग कहेंगे चौपाटी गए और कुछ खा के भी नहीं आए। अच्छा, इसकी एंट्रेंस टिकट भी है दस रुपये, टिकट लेके अंदर जाना पड़ता है, बिना टिकट के नहीं है इसमें एंट्रेंस।
और होना भी चाहिए, ये जो पैसे हैं इससे हो सकता है इसका मैनेजमेंट ये करते हों, जितनी ये क्लीनलीनेस है, प्लांट्स की देखभाल है, ये सब में पैसा तो लगता ही है। खूब लोग एंजॉय कर रहे हैं शाम के टाइम। ये देखिए कूलर चल रहा है, उससे ये प्लांट्स हिल रहे हैं। और यहाँ पे दिया के चाप हैं, पहले दिया आप चाप का ऑर्डर कर लेगी और फिर उसके बाद मैं आगे जाके साउथ इंडियन कॉर्नर पे इडली का ऑर्डर करती हूँ और फिर हम बैठ के इसको खाते हैं। ये देखिए ग्रीनरी एंजॉय करिए, लस्सी। अच्छा, जो सबसे पुराना वाला मसाला चौक है ना, वहाँ राबड़ी बहुत मिलती है। राबड़ी राजस्थानी एक ड्रिंक होता है जो बनाते हैं बाजरे के आटे से, थोड़ा सा दरदरा या बारीक भी होता है। बाजरे के आटे को छाछ में, जिसको कहते हैं बटर मिल्क में पका के, और इतना स्वाद, मुझे तो बहुत स्वाद लगता है। सर्दियों में उसको गरम गरम पियो और गर्मी में थोड़ा सा ठंडा ठंडा राबड़ी को, मुझे बहुत मज़ा आता है। वो राबड़ी को ड्रिंक के तौर पे मिलती है, वो बहुत स्वाद लगती है वहाँ वाले, जो मेन सबसे पुराना मसाला चौक है। ये देखिए मैं इडली ले रही हूँ, ये इन्होंने सांभर डाला है, उसके ऊपर नारियल की चटनी डाल रहे हैं और ये हमारी इडली तैयार हो गई है। इडली जो है ना साउथ इंडियन में ये फटाफट दे देते हैं, आप जैसे ही मांगते हो दो मिनट में तैयार। ये देखिए अब इसको खाएंगे और दिया अपना वो लेके आएगी, दिया अपना लेके आएगी। चाप, इसके चाप में बहुत टाइम लगा, काफ़ी वेट करना पड़ा हमें इसके चाप के लिए। पता नहीं उनका तंदूर ही नहीं चल रहा था, क्या बात है। <laughs> बहुत देर की तीन चार बार पूछ के आई दिया उसके बाद इनका। इडली, मुझे इडली पसंद है, इडली फटाफट तैयार हो जाती है और मिल जाती है। स्वाद है इडली, सांभर और इडली। सांभर ना कई बार बहुत खट्टा कर देते हैं, वो अच्छा नहीं लगता है, लेकिन ये सांभर अच्छा लग रहा है, ये बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं है। दिया को भी खिलाते हैं, आपको भी खिला दिया, मैंने भी खा दिया, दिया को भी खिला देते हैं, स्वाद लगा दिया को भी। <laughs> हमारे घर में इडली सांभर मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है, मैं बहुत खाती हूँ। मुझे साउथ इंडियन में भी इडली सांभर ही ज़्यादा पसंद है।
और इडली सांभर ख़त्म करने के बाद भी कितनी देर वेट करते रहे हम दिया का ये सोया चाप आने में। काफ़ी देर से आया वो। ऐसे लग रहा था कि हमारे ऑर्डर के बाद उन्होंने कोई तंदूर गरम किया होगा और उसमें पकाया होगा। ये देखिए, इतनी देर ग्रीनरी का एंजॉय करिए, सराउंडिंग को एंजॉय करिए। जब तक ये स्क्रीन है, इस पे देखिए प्रोग्राम चलते रहते हैं। मैच आता है तो यहाँ पे बड़े लोग आते हैं, लेकिन वही है टेन रुपीज़ एंट्री फ़ीस का एक फ़ायदा ये भी है कि हर कोई नहीं आ सकता, नहीं तो कोई भी आके यहाँ बहुत ज़्यादा भीड़ इकट्ठी हो जाए, या फिर वही आता है जिसको सच में कुछ खाना वाना हो। तो ये मुझे इस तरह से सही लगता है। नहीं तो जहाँ फ्री एंट्री वगैरह होती है ना, वहाँ ये स्टूडेंट्स वगैरह यूँ भीड़ सब लोग की बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट के लिए आके बैठे रहते हैं यूँ ही। देखिए इडली मेरी फिनिश हो गई है। चंपा कितने खूबसूरत लगाए हुए हैं इन्होंने बीच में, अच्छे लग रहे हैं ना। फोकस लाइटें लगाने से ये और भी खूबसूरत लग रहे हैं। देखिए रात के टाइम कितना नीचे से लाइट, ये देखिए फोकस लाइट लगी हुई है, कितनी खूबसूरत है। देखिए टेबल साफ हो रही है, यहाँ क्लीनिंग बहुत जल्दी करते हैं फटाफट ये लोग। आज वीकेंड नहीं है ना, आज फ्राइडे है जब मैं बना रही हूँ। सैटरडे संडे यहाँ बड़ी भीड़ होती है, आपको मिल तो जाता है ये टेबल खाली, पर थोड़ा सा टाइम लगता है। दिया अपना वेट कर रही है कब इसका सोया चाप आए, खाएं और कब हम ले निकलें यहाँ से, उसी के लिए बैठे हुए हैं हम लोग। <laughs> थोड़ा सा बोर भी हो रहे हैं, वेट कर रहे हैं। दो तीन बार जाए ये ये और वो अभी कहते हैं दो मिनट दो मिनट। <laughs> बस आ गया भाई, इतने इंतज़ार के बाद सोया चाप आ गए हैं। बस थोड़े से ना मुझे लग रहा है कि इन्होंने भून, तंदूर में भूने कम है, नहीं तो काले हो जाने चाहिए ना भूनने के बाद, इनके एकदम वाइट वाइट से ही हैं। और पीसेस बहुत ज़्यादा बड़े हैं, खाने में टेस्टी हैं, पीसेस इतने बड़े हैं कि बस ऐसे कि कैसे खाए बंदा। और जो मसाला चाप एक और हमारे यहाँ मिलते हैं, दिखाऊंगी आपको, राजा पार्क है एक एरिया, उनके बिल्कुल तंदूरी जैसे पनीर टिक्का होता है ना उस तरह से सिके हुए हैं। इनके पता नहीं क्या ग्रेवी सी दही सा ऊपर है, ऐसे नहीं होते हैं। मसाला चाप जो होते हैं ना वो तंदूर में एकदम भुने हुए होते हैं, अलग अलग पीस पड़ा होता है, उसको चटनी से और दही की चटनी से खाते हैं। इनके पता नहीं दही उसमें मिक्स करके ग्रेवी सी बनाई हुई है, खाने में टेस्टी है लेकिन वैसे नहीं है एग्जैक्टली जो तंदूरी सोया चाप होते हैं। तो अभी हम फटाफट खाते हैं।
जल्दी अब इसको खाने में भी टाइम लग रहा है, आने में टाइम लगा है, इसको खाने में और ज़्यादा टाइम लग रहा है। काट ही इतने बड़े बड़े पीस हैं, पहले उनको कट करो फिर उनको चम्मच पे लो। ए देखिए दिया ने मेरे को भी खिला दिया, वाह भाई वाह, मैंने भी टेस्ट कर लिया। <laughs> अब ये हमने फिनिश कर दिया दोनों चीज़ें और अब हम घर चलते हैं। अगर आपको ये VLOG अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ओके फ्रेंड्स, अब आपको एग्ज़िट दिखाती हूँ, चलिए बाय बाद में करते हैं। एग्ज़िट अलग से है, ये देखिए, ये देखिए अब यहाँ से होकर हम बाहर निकलते हैं। एग्ज़िट भी बड़ा खूबसूरत सा है इनका, ये देखिए, ये ऐसे झरोखे बने हुए हैं और बाहर पेड़ पौधे लगे हुए हैं, दीवारों में लाइट लगी हुई है। ना अच्छा सा लगता है आके, फील बड़ा प्यारा सा आता है, कुछ अलग सा। ये देखिए, मुझे लगता है आपने भी सारा कुछ एंजॉय किया होगा और आपको भी जब जयपुर आए मौका लगे तो आप भी तीन, एक तो मसाला चौक है हमारे यहाँ, तीन चौपाटी हैं, तो तीन नहीं सॉरी दो चौपाटी हैं और एक मसाला चौक है। ये मुझे लगता है इसी आइडिया से बनाया गया है कि जयपुर के जो फेमस फूड्स हैं वो आपको एक ही जगह पे मिल जाएं। और सफाई देखिए आप, इन बने बहुत सुंदर हैं ये, और ये इन कोरोना काल में ही बने हैं। और पहले तो इसमें मास्क पहन के भी जाते थे, बहुत कम, बहुत टाइम तो हम गए भी नहीं हैं इसमें, और अब जाने लग गए हैं जब वैक्सीनेशन वगैरह कंप्लीट हो गया सब लोगों का। देखिए कितना खूबसूरत बनाया हुआ है ये, एकदम साफ सुथरा। और सैटरडे संडे आएंगे तो भीड़ थोड़ी ज़्यादा मिलेगी, लेकिन रात के टाइम बहुत अच्छा। मेरे को लगता है सैटरडे संडे ही म्यूज़िक होता है यहाँ पे, लाइव म्यूज़िक होता है। और बारिश के मौसम में कितना सुंदर लगता है ये, क्लाउडी मौसम है दिन के टाइम, हल्की सी बूंदाबांदी भी हो रही हो तो वो बैठने के लिए जो जगह बनाई हुई है वहाँ पे बैठ के कुछ भी खा सकते हैं। ये देखिए जयपुर चौपाटी गवर्नमेंट ने, राजस्थान सरकार ने बनाया हुआ है और देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये। अब इस टाइम जब मैं यहाँ से निकल रही हूँ, ये मेरे ख्याल दस एक बजे तक खुला रहता है। अभी हम लोग तो मेरे ख्याल आठ साढ़े आठ हो रहे हैं और अब हम चल रहे चल रहे हैं घर की तरफ। और बस दिया और मैं गाड़ी में बैठेंगे और घर की तरफ। ये देखिए ये स्क्रीन लगी हुई है, बाहर भी दो तीन जगह सड़क पे और स्क्रीन लगी हुई है ये, जिसमें ये ऐसे डिस्प्ले आता रहता है। ये देखिए पाव भाजी का डिस्प्ले आ गया।
छोले भटूरे का आया था। और यहाँ पे ये भी हमारे खड़े रहते हैं, ये ऑटो भी खड़े रहते हैं। ये देखिए गुब्बारे वाले बच्चे घूम रहे हैं। अच्छा ये बाहर ये जो जगह है ना, यहाँ पे इन्होंने बेंचेस लगाई हुई हैं। ये देखिए थोड़ी थोड़ी दूर पर बेंच बेंचेस लगी हुई हैं। तो इसमें आप जैसे मौसम अच्छा है तो यहाँ पे रात के टाइम लाइटें जल रही हैं, आप बैठ सकते हो। मैं और दिया बहुत बार आके यहाँ पे बैठते हैं। तो बस ये आपको चौपाटी की सैर आज मैंने करा दी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ओके फ्रेंड्स, बाय। अब हम चलें घर की ओर।